श्रिमत देवी भागवत महापुराण प्रथम सकंद सप्तम अध्याई ब्रह्माजी का भगवान व्रिश्णू तथा भगवती योग निद्रा की स्तुति करना सूत जी बोले तदंतर उन दोनु वीरों को देखकर सर्व शास्त्र वेत्ता ब्रह्माजी साम दान भेद आदी नीतियों के माध्यम से युद्ध की समाप्ती के उपायों को सोचने लगे इनके वास्तविक भल का मुझे कोई ग्यान नहीं है नीति के अनुसार जिसके भल की जानकारी ना हो उसके साथ युद्ध करना कदापी उचित नहीं होता यदि मैं इस समय इन मदुनमत दुष्ट दानवों के इस्तुति करता हूँ तो इससे स्वयम मेरित वारा अपनी निर्बलता प्रकाशित होगी निर्बलता प्रदर्शित करने पर इनमें से कोई एक ही मेरा वध कर देगा इनके साथ इस समय मैं न तो दान नीती और न तो भेद नीती को ही उपयुक्त समझ रहा हूँ अतह इस समय उचित यही है कि मैं शेश नाग पर सोय हुए चतरभुज एवं पराकरमी भगवान वृष्णु को जगाऊं वे मेरी विपत्ती अवश्य ही दूर करेंगे मन में ऐसा सोच कर कमल नाल का आश्रय लेकर पद्मयोनी ब्रह्मा जी मन ही मन दुख नाशक वृष्णु के शरणागत हो गए वे शुभ संबुधनों के द्वारा योग निद्रा के कारण स्पंदन रहित उन नारायन जगत्पती भगवान वृष्णु को जगाने के लिए उनकी इस्तुती करने लगे ब्रह्मा जी बोले हे दिननात हे हरे हे वृष्णों हे वामन हे माधव भगतों की पिड़ा हरने वाले हे हृषिकेस हे सर्व व्यापिन हे जगत्पते हे अनंत स्वरू हे वासुदेव हे अंतर यामिन हे जगत के स्वामी हे दुष्टों तथा शत्रों का संहार करने में एकाग्र चित्त वाले हे चक्रधर हे गदाधर हे सर्वग्य हे सर्व लोकेश हे सर्व शक्ती संपन्न हे देविश हे दुख नाशन अब आप उठिये उठिये और मेरी रक्षा कीजिए हे विशंभर हे विशालाक्ष हे पुन्य श्रवन कीर्तन हे जगत स्रष्टा हे निराकार हे स्रिष्टी पालन संहार के खारक हे महराज ये दोनों मदोनमत दानव मेरा वध करना चाहते हैं हे सर्वाधार मैं इस समय संकट ग्रस्त हूँ क्या आप यह नहीं जानते हे महा विश्टो मैं इस समय दुख से अत्यधिक पीडित हूँ और आपके शरणागत हूँ ऐसी इस्तिती में यदि आप मेरी उपेक्षा करेंगे तो आपका जगत पालक का नियम निरर्थक हो जाएगा इस प्रकार इस्तोती करने पर भी जब योग निद्रा में लेन भगवान वृष्णू नहीं जगे तब ब्रह्मा जी ने विचार किया कि भगवान वृष्णू अवश्य ही शक्ति के अधिन होकर योग निद्रा के वश में हो गए हैं जिससे ये धर्मात्मा नहीं जग रह अब दुख से पीडित मैं इस समय क्या करूँ एहंकार के मद मैं चूरू वे दोनों दानव मुझे मारने के उद्देश से यहां आ गए हैं अब मैं क्या करूँ और कहां जाओं अब तो मुझे शरण देने वाला कोई भी नहीं है इस प्रकार मन ही मन सोचते हुए वे एक निशकर्स पर पहुँचकर एक आगरचित होकर उन भगवती योग निद्रा के इस्तुति करने लगे उन्होंने अपने मन में यह द्रड विचार रख लिया की वे ही महाशक्ती मेरी रक्षा करने में समर्त हैं जिन्होंने भगवान व्रिश्णु को भी चेतनाहीन तथा नहीं स्पंदन कर दिया है इस लोग में जैसे मृत प्राणी को शब्द आदी गुणों का आभास नहीं हो पाता उसी प्रकार निद्रा के कारण अपने नेत्र मुदे हुए भगवान व्रिश्णु कुछ भी जान सकने में असमर्त हैं मेरे द्वारा नानाविध स्थुती की ये जाने पर भी भगवान व्रिश्णु निद्रा का त्याग नहीं कर रहे हैं अतयव मैं मानता हूँ की निद्रा इनके अधिन नहीं है अपितु निद्रा के द्वारा ही ये वशिभूत कर लिए गए है जो प्राणी जिस किसी के वश में हो जाता है वह निश्चे ही उसी का दास बन जाता है अतहो ये योग निद्रा ही लक्ष्मी पती व्रिश्णु की स्वामिनी हो गई है जिस शक्ति के द्वारा सिंधु पुत्री लक्षिमी के वश में रहने वाले भगवान व्रिश्णु भी वशिभूत कर लिये गए हैं उन्ही भगवती ने निश्चित रूप से इस जगत को अपने अधीन कर रखा है मैं ब्रह्मा व्रिश्णु शंकर सावित्री लक्षिमी एवं पार्वती हम सभी उन्ही के अधीन हैं इसमें कुछ भी शंशय नहीं है भगवान व्रिश्णु भी जिस शक्ती के वशिभूत होकर विवश हुए से उसी प्रकार सो रहे हैं जिस प्रकार एक सामान्य प्राणी सोता है तब अन्य महापुरुशों के विशय में क्या कहा जाए अतहो अब मैं योग निद्रा का ही स्तवन करूँगा जिनकी कृपा से निद्रा मुक्त होकर जनार्दन सनातन भगवान वासुदेव युद्ध के लिए उद्योग करेंगे तदंतर ऐसा निश्चे कर कमल नाल पर विराजमान ब्रह्मा जी भगवान व्रिश्णु के अंगों में व्याप्त उन्य योग निद्रा के स्तुति करने लगे ब्रह्मा जी बोले हे देवी इस जगत का कारण आप ही हैं वेद वाक्यों से मुझे ऐसा ग्यात हुआ है इस समय योग निद्रा के वश में हो गए है हे माता समगर लोग को मोहित कर देने वाली आपकी लीला को कौन जान सकता है आपकी इस लीला से मैं तो मूढ हो गया हूँ और ये व्रिश्णु परवश होकर सो रहे है हे समस्त प्राणियों के मन में निवास करने वाली भगवती करोडो देउताओं में भी ऐसा कौन विग्य है जो ऐसी आप निर्गुणा का रहश जान सके सांख्य शास्त्र के विद्वान पुरुष और प्रकर्ती से जगत की उत्पत्ति मानते हैं इनमें वे अचेतन प्रकर्ती को ही जगत को उत्पन करने वाली बताते हैं तो फिर क्या आप वैसी ही अचेतन हैं किन्तु यदि आप जड़ होती तो इन जगदाधार व्रिष्णु को इस समय चेतना रहित कैसे कर देती हे महमाई आप सगुण रूप धारण कर नानाविध लीलाएं करती रहती हैं अतह आपके रहश्यमाई कारियों का सम्य ज्यान करने में भला कौन समर्थ है हे भावानी मुनिगण संध्या नाम से आपके गुणों को परिकल्पित करके तीनों समय प्रातह, मध्याहन, सायम, निश्चित रूप से आपका ही ध्यान करते हैं हे देवी आप बुद्धी स्वरूपा होकर समस्त लोग को ज्यान देती हैं और लक्षमी रूप से सदैव देवताओं को सुख प्रदान करती हैं हे माता संपूर्ण प्राणियों में कीर्ती, मती, दृती, कांती, श्रद्धा एवं रती रूप में आप ही विद्यमान हैं हे देवी प्रगाड निद्रा के वशिभूत व्रिश्णु को देखकर विशम दुख की इस्तिती को प्राप्त हुए मुझको यह प्रमान मिल गया कि आप ही नहीं संदेह संपूर्ण जगत की जननी हैं इस विशय में अब सैकडो तर्क वितर्क की कोई आवशक्ता नहीं है हे देवी आप वेद शास्तरों के पारदर्शी विद्वानों की समझ से भी परे हैं और वेद भी आपको पूर्ण रूप से नहीं जानते क्यूंकि उन वेदों की उत्पत्ती का भी कारण आप ही है आपका यह संपूर्ण रहश्यमई क्रिया कलाप सबको प्रत्यक्ष दिखाई देता है इस संसार में कौन ऐसा बुद्धिमान प्राणी है जो आपके संपूर्ण चरित्र को जानने में समर्थ है स्वयम मैं, ब्रह्मा, व्रिष्णू, शंकर, देवगण, अन्यमुनिवरिंद तथा मेरे तत्व के पुत्र लोग भी उसे नहीं जान सके है संपूर्ण लोक में आपकी महिमा का वल्णन कोई नहीं कर सकता है हे देवी, यदि यग्यों में वैदिक विद्वान, हवनकारी के समय आपके स्वाहा नाम का उच्चारण न करें तो देवगण अपना यग्यभाग नहीं प्राप्त कर सकते अतयों आप ही देवताओं का भी भरण पोशन करती हैं हे भगवती, आपने पहले भी समय समय पर दैत्यों द्वारा उत्पन किये गए भयों से हमारी रक्षा की है उसी प्रकार इस समय भी हमारी रक्षा करें मैं आपकी शरण में हूँ हे देवी, हे वर्दे, मधु के साथ भयानक इस कैटब को देखकर मैं अत्यन्त भयाक्रांत हूँ आपकी योग माया ने भगवान व्रिश्णु के शरीर के सभी अव्यों को अपने वश में कर रखा है अतहु वे मेरी इस विशम विपत्ती को नहीं जान रहे हैं हे महानुभावे, या तो इस समय आप आदि देव को मुक्त कर दें, अथवा इन दोनु महादैत्यों का वध कर दें इन में से आपको जो उचित जान पड़े, वह कीजिए हे देवी, जो मंद बुद्धी प्राणी, आपकी विशिष्ट महिमा को नहीं जानते वे ही व्रिश्णु तथा शंकर, आदि की आरधना करते हैं हे जननी, आज प्रत्यक्ष प्रमान के रूप में मैं आपकी महिमा देख रहा हूं कि भगवान व्रिश्णु भी प्रगाड निद्रा के वशिभूत होकर सो रहे हैं आपकी शक्ती के वश में पड़े, अपने पती भगवान व्रिश्णु को इस समय सिंधु सुता लक्षमी भी नहीं जगा सकती क्योंकि हे भगवती, मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि आपने ही बलपूर्वक लक्षमी को भी शयन करने के लिए विवश कर दिया है जिससे वे भी नहीं जग रही है हे देवी, इस संसार में वे ही प्राणी धन्य हैं जो आपके चरणों में भक्तिभाव रखते हैं अन्य देवताओं की उपासना त्याग कर आपके ही ध्यान में लीन रहते हैं और आपको ही संपूर्ण कामनाय पूर्ण करने वाली कामधेनू तथा समस्त लोग की जननी मानकर आपका भजन करते हैं बुद्धी, कांती, यश, शुभ वृत्ती आदी गुण इस समय भगवान व्रिष्णू का परित्याक कर कहां चले गए हे भगवती, अतिशाई मानवाली आपकी ही शक्ती से ये भगवान व्रिष्णू इस समय निद्रा के वश्वर्ती हो गए हैं अखिल प्रभाव वाली आप ही जगत की एक मात्र शक्ती हैं और आपके द्वारा रचा गया सब कुछ आपकी लीला ही है जैसे कोई नट अपने ही द्वारा निर्मित नाट्य में अभिनए करता है उसी प्रकार आप भी अपने ही द्वारा निर्मित मोहजाल में नानाविध लीलाएं करती रहती हैं यूग के आरंभ में आपने सर्वपर्थम व्रिष्णू का सरजन किया सब के पालन के लिए उन्हें निर्मल शक्ती परदान की और इस प्रकार समस्त जगत की रक्षा की उन्हीं भगवान व्रिष्णू को निद्रा अभिभूत कर आपने इस समय सुला दिया है हे अंब आपको जो उचित जान पड़ता है आप निश्चित रूप से वही किया करती है हे भगवती यदि आप मेरी सृष्टी करके मुझे नश्ट कर देने की इच्छा नहीं रखती तो अपना यह मौन त्याकर मेरे उपर दया कीजिए हे भवानी आपने काल रूप इन दोनों दानवों को किसलिए उत्पन किया है कहीं आपने मेरे उपहास के लिए तो ऐसा नहीं किया है हे भवानी अब मुझे आपके अद्भुत चरित्र का ज्ञान हो गया समस्त जगत की रचना करके आप उसी में स्विच्छा से विहार करती है और पुनह उसे अपने में जैसे समाहित कर लेती है उसी प्रकार मुझे नश्ट कर देना चाहती है तो इसमें कोई विचित्र बात नहीं है हे माता यदि आप यही चाहती हैं तो मेरा वध कर दीजिए हे जगदंबे मुझे मरण जनित दुख की लेश मातर भी चिंता नहीं है हाँ आपको यह महान कलंक अवश्य लगेगा कि आपने जिसे सर्वपर्थम स्रिष्टि करता बनाया उसे दैत्यों ने मार डाला हे बाल लेला कारणी आप अपने इच्छा नुरोप चाहे मुझे मार दें अत्वा इन दोनु दैत्यों को मार दें या तो भगवान वरिश्टि को जगा दें जिससे वे इन दोनु का वध कर दें यह सारा काम करने में आप ही समर्त हैं सूति जी बोले ब्रह्मा जी के द्वारा इस प्रकार इस्तोती किये जाने पर वरिश्टि के शरीर से निकल कर तामसी देवी उनके समीब खड़ी हो गई तदंतर अतुलित तेज वाले वरिश्टि के समस्त अंगों को छोड़कर योग निद्रा उन दोनों का संहार करने के लिए बाहर निकल आई योग माया के प्रभाव से मुक्त हुए वे जनार्दन जब चेतना योगत शरीर वाले हुए तब उन वरिश्टि को देखकर ब्रह्मा जी को परम प्रसनता हुई